नमश्कार दोस्व आप सभी का स्वागत करते हूं कि SSCNU के PSC क्रैकर में तो उत्राखन लोग सिवा आयोग द्वारा सहयक अभियोजन अधिकारी की जो नई वेकिंसी है बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगी जिसमें की हम बात करेंगे कितनी पोस्टे रहने वाली हैं फॉर्म किस तरी किसा आपको फिल अप करना होगा और स्लेबस आपको किस तरी किसे देखने को मिलेगा तो यह जो वेकिंसी रहेगी आपकी APO की रहेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल पदो की संख्या पर भी हम बात करेंगे सिलेबस क्या रहेगा क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली एज लिमिट किस तरी किस रहेगी अदर स्टेट की कैंडिडेट्स इसको किस तरी किस अगर भढ़ना चाहते हैं तो कैसे भर पाएंगे सारी चीजों पर अभी हम बात करेंगे तो ये वेकेंसी जो आपकी निकाली जाएगी वो आप लोग देखने उत्रकंड लोगसेवा आयोग द्वारा UKPSC द्वारा ये वेकेंसी निकाली जाएगी जो की सहायक अभियोजन अधिकारी की रहेगी कुल पदो की जो इसमें संख्या रहेगी अध्याचन जो आयोग के पास पहुंच चुक है संभाविद जो है आपको डेड़ सो प्लस पोस्ट आपको देखने को मिलेंगी तो ये पोस्ट जो रहेगी APO की यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें की डेड़ सो पदो पर ये नोटिफिकेशन निकाला जाएगा तो इसमें आवेदन आप कैसे कर पाएंगे कौन-कौन से वर्गों में आपको जो है आरक्षन मिलेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो है सामानी वर्ग रहेगा उत्राखन अनुसूची जाती अनुसूची जन जात्री और अन्नी पिछड़ा वर्ग और जो EWS कैटिग्री है ये आपको देखने को मिलेगी इसके साथी जो आपको छेते जारक्षन होरीजेंटल रिजर्वेशन जो इसमें मिलता है जिसमें कि उत्राखन की महिलाएं दिव्यांग जन पूरु सैनिक सुत्धता सिनानी अनात को जो है आपको होरीजेंटल रिजर्वेशन जो है प्रुवाइट कराया जाएगा तो ये तो हो गया reservation की बाद अब बात करते हैं किस तरीके से आपको जो है इसमें वेतन मान वगेरा देखेगा तो ये जो vacancy है समूग गौ की है मत्तब group B की post रहेगी तो जितनी भी group B की post रहती है उसमें other state के candidates भी जो है apply कर सकते हैं तो आप लोग इसमें apply कर सकते हैं इसके सांती जो इसमें level आपको देखने को मिलेगा वो level 7 की post है officer rank की ये post रहने वाली है salary इसमें 44,000 से लेके 1,42,000 तक आपको देखने को मिलेगी तो जितने भी candidates नई है channel को आप लोग ज़रू से subscribe कर लीजे latest update के लिए क्योंकि कोई भी vacancy का notification आता है या फिर कोई vacancy आने वाली होती है उसके बारे में हम आपको सबसे पहले update दे देते हैं जिससे कि आप लोग अभी से जो है अपनी तयारी शुरू कर दें जैसे ही notification आएगा आप सबसे पहले form flip करके आपकी तयारी जो है पूरी complete हो गई हो इसके साथ ही अगर हम बात करें इसमें qualification जो है क्या मागी गई है तो यहाँ पर अगर हम देखें तो qualification जो है graduate जो है आपका होना चाहिए जो की विधी इसना तक से जो है आपका graduation होनी हैं अगर आपने अधर जो है बीसी करिए अधर उस stream से तो आप इसके लिए apply नहीं कर सकते हैं सिर्फ आपको law की degree आपकी होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हैं विधी इसना तक जो है इसमें mandatory रहेगा अगर आपने कोई other degree करिए तो आप लोगों के लिए अन्य पोश्ट आएंगे उसके बारे में हम आपको अपडेट कर देंगे और आप चैनल को subscribe कर सकते हैं इसके साथी आगे अब बात करें तो इसमें क्या age limit रहेगी 21 से 42 वर्स तक की आपको age इसमें आपको देखने को मिलेगी जिसकी counting जो रहने वाली है वो 2024 से रहेगी 2024 एक जुल फिल अप कर पाएंगे तो फॉर्म जो है other state की candidates भी फिल अप कर सकते हैं लेकिन वो सिर्फ general category से ये form को फिल करेंगे तो उनको किसी भी प्रकार का आरक्षन का लाब नहीं मिलेगा जो आरक्षन रहेगा वो सिर्फ उत्रखन के candidates को प्रदान किया जाएगा अब हम बात करते ह कि इसमें जो है आपको form fees कितनी देखने को मिलेगी उसके बाद syllabus पर भी बात करेंगे कब तक vacancy आएगी उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे तो form fees जो है इसमें ज़्यादे आपको देखने को नहीं मिलेगी ठीक है तो form की fees इसमें ज़्यादे आपको नहीं मिलेगी अब हम बात करते हैं सबसे important जो आपका रहेगा कि syllabus क्या रहने वाला है और इस बार आपको syllabus में संसोधन भी देखने को मिलेगा ठीक है तो उसके बारे में देखते हैं एक बार exam center आप देख लें कि उत्राखंड के अंदर ही ये exam कराए जाएगा जिसमें की 6 exam center जो है बनाए गए हैं पहला हलदवानी है हरिद्वार दहरादून पोड़ी गड़वाल अलमोडा और उधम सिंगनगार तो 6 आपके exam center जो है बनाए जाते हैं क्योंकि इसमें जो है candidates काफी कम रहते हैं इसलिए limited exam center जो हैं आपको देखने को ही मिलेंगे इसके बाद इसमें जो मुख्य परिक्षा रहेगी उसका भी exam center आपको अलग देखने को मिलेगा अभी हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो syllabus है वो क्या रहता है क्या pattern follow किया जाता है इसका जो exam रहता है वो तीन चरणों में रहेगा मतलब prelims, mains और interview पहला तो आपका MCQ based रहता है दूसरा लिखित परिक्षा रहती और तीसरा आपका interview होगा अब जो है इसमें आपको questions जो है थोड़ा सा syllabus को जो है और बदल दिया गया है इस बार जो vacancy आपको देखने को मिलेगी 2024 में जिसमें की आपका syllabus में थोड़ा परिवरतन जो है कराया जाएगा पहला जो paper रहेगा समानी अध्यन का, सो अंकों का, सो प्रश्णों का, समय जो है डेड़ घंटे का मिलेगा और जो है परिक्षेस्तर समानी रहेगा अब जो है इसमें आपको उत्रखन वेगेरा भी देखने को मिलेगी उसके बारे में हम आगे बात करेंगे और second जो आपका रहेगा विधी विज्ञान जो विधी लौ होता है तो लौ से सम्मंदित प्रश्ण रहेंगे subjective जो की सो अंक के रहेंगे, सो प्रश्ण रहेंगे और डेड़ घंटे का समय मिलेगा ठीक है विधी इसतना तक मतलब कुल मिलाके तीन घंटे का आपको समय मिलेगा 200 प्रश्ण रहेंगे इसके साथ ही अगर आप preparation करना चाहते हैं APO की कैसे questions पूछे जाते हैं क्योंकि काफी लोग जो है other state के भी होंगे जिनकों की उत्राखन के बारे में जादे knowledge नहीं होगा क्या pattern रहता है कैसे questions रहते हैं जिसमें कि आप हमसे जो है enroll हो सकते हैं हमारा course से आप लोग जोड़ सकते हैं जिसमें कि आपको पूरे guidance प्रोवाइट कराए जाएगी कि कैसे उत्राखन के questions पूछे गए हैं और जो आपके general questions रहते हैं जो कि आपका सामानी अध्यन general studies के कैसे questions पूछे जाते हैं तो वो सारे previous questions आपको provide कराए जाएगे साथ में जो law के questions होते हैं जो इससे previously vacancy आई हैं उनमें कैसे questions पूछे गए थे तो सारे previous questions mock test और study materials आप लोग हमसे purchase कर सकते हैं जिसकी fees जो रहने वाली वो 2.99 रहेगी ठीक है तो 2.99 में आप ये सारी चीज़ें avail कर पाएंगे तो यहाँ पे जो है what's up नमबर देख रहा होगा इस नमबर पे आप लोग हमें what's up कर सकते हैं और इसमें सारा जो है आपको study material जो की general paper का साथ में law का जो है study material previous year question paper के साथ आपको provide कराए जाएगा आप साथी इसमें आपको जो है negative marking भी देखने को मिलेगी तो वो सारे चीज़ें आपको रहेंगी ठीक है तो prelims जब आप qualify कर लेंगे उसके बाद आपका mains होगा तो mains का pattern एक बार देख लें जिसमें की general studies रहेंगी जो की 3 घंटे का रहेगा और समानी स्तर का रहेगा इसके बाद समानी हिंदी आपको देखने को मिलेगा 3 घंटे का जिसमें की 14 प्रशन आपको रहेंगी इस तर जो रहेगा वो high school level तक का इस तर रहेगा न्यूनितम आपको पैती संकलाना अनिवारी रहेगा इसके सांती law जो रहेगा इसमें law criminal law और जो police act रहते तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी जिसमें की 10 प्रशन रहेंगे और 3 घंटे का समय मिलेगा तो विधी सनातक के प्रशन आपको दिखेंगे law evidence के questions दिखेंगे तो इसमें जो है 3 घंटे का समय मिलेगा और 10 प्रशन मिलेगे ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते कुल मिलाके जो है आपको 4 paper देखने को मिलेंगे अभी इसमें संसोधन किया जा रहा है और कुछ प्रशन और add-on किये जा रहे है जैसे आपके UP में जो है syllabus रहता है उसी को copy किया जाएगा तो आप लोग UP का syllabus देख लेए UP में APO की vacancy का क्या syllabus है उस तरह की syllabus आप आपको उत्राखंड में भी देखने को मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर यह previous syllabus अभी हम discuss कर रहे हैं तो यह तो रहेगा ही रहेगा इसमें कुछ और चीजे भी add-on की जाएगी जो कि law से संबंदित होंगी तो यह सारी चीजे हैं और इसमें interview जो आपका रहेगा वो पचास अंकों का रहेगा ठीक है तो 50 marks का आपका interview भी होगा इसके साथ आपका जो अन्य चीजे रहेंगी कि किस तरीके से आपका पूरा detail में आपको देखने को मिलेगा जिसमें की general science के questions रहेंगे current affairs के questions रहेंगे उत्राखन के बारे में भी आपको इसमें प्रशने देखने को मिलेंगे Indian history बगएरा जितना भी general portion रहता है तो ये सारी चीजे रहेंगी उसके PDF में आपको provide करा दूँगा अभी देखे इसमें उत्राखन का जो portion रहता है वो सिर्फ इतना ही दिया है तो इसमें आपको सारी चीजें देखने को मिलेंगी जो की पंचायती राज हो गया वन पंचायत सिस्टम हो गया तो इसमें आपको सारी चीजें forest, rotation of crops, cultivation festivals तो ये सारी चीजें आपको उत्राखन के बारे में all total पता होना चाहिए तो यहाँ पर अच्छा portion आपको उत्राखन का देखने को मिलेगा second portion जो law का रहता है तो law में सारे आपके Indian Penal Act के questions देखेंगे Indian Evidence के questions देखेंगे Court of Criminal Procedure के questions देखेंगे उत्राखन पुलिस Act तो कितने questions कौन से field से आपको देखेंगे तो वो आप देख सकते हैं 35, 25, 25, 15 तो यह जो है portion आपका रहेगा इसके साथी जो है उत्राखन पीनल कोर्ट के जो है आपको यह questions देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आपके Indian Evidence Act के questions आपको देखने को मिलेंगे Criminal Procedure के questions देखेंगे उत्राखन पूलिस Act के questions आपको देखने को मिलेंगे तो यह सारे जो है questions रहेंगे इसके साथी यह आपका General Paper रहेगा जिसमें की General Science का Natural Resources का Environmental का तो यह आपका Mainz का जो है paper रहेगा History का portion भी आपको देखने को मिलेगा Geography का Indian Policy का तो यह basic questions आपका रहेगा समानी हिंदी आपका जो है सो अंक रहेंगे और तीन घंटे का जो है इसमें समय मिलेगा और यहाँ पर आपको जो है letter writing लिखनी होगी अलग-लग जो है आपको हिंदी में अच्छी command आपकी होनी चाहिए तो यह सारी चीज़ें आप देख सकते हैं क्या क्या आपको इसमें देखने को मिलेगा इसके बाद जो next paper रहेगा law criminal procedure का इसमें आपका जो syllabus रहेगा वो किस तरीके से रहेगा यहाँ आप आप देख सकते हैं तो यह सारे जो हैं आपको procedures देखने को मिलेंगे Indian Penal Act 1860 के questions आपको देखने को मिलेंगे उत्राखन के हैं criminal procedure के हैं तो यह जो हैं part रहेगे इसके बाद last paper जो रहेगा evidence act का जो की 100 अंकों का रहेगा और 3 गंटे का time आपको इसमें देखने को मिलेगा लास्ट मापका personality test भी आपको देखने को मिलेगा तो यह सारे questions किस तरीकी के पूछे जाते हैं exam pattern क्या रहता है उसके बारे में अगर आप हमसे जोड़ना चाते हैं जिसमें कि हम आपको previous year question paper जो है provide कराएंगे किस तरीकी के questions आपको preparation अभी से करनी होगी सारी day to day update आपको provide अगर करनी है तो आप हमसे जो है join हो सकते हैं जिसमें कि आपको previous questions मिलेंगे mock test provide कराए जाएंगे और notes आपको जो है इसमें मिलेंगे किस तरीकी के रहेंगे तो यहाँ पे आपको जो है whatsapp number शोरा होगा इस number पे आप लोग हमें whatsapp कर सकते हैं अगर आप इस post के लप लाप लाइ कर रहे हैं जो fees रहने वाली है course की वो minimum fees जो आपको देखने को मिलेगी वो 299 जो है आपकी fees रहेगी जिसमें कि आप enroll करके आपको सारे update notification, syllabus, previous year question paper इसके सांती जो study material रहता है जितना भी provide होगा वो सारा आपको provide कराया जाएगा तो course की fees minimum 299 रहेगी और इस number पे आप लोग हमें whatsapp करके इस course में enroll हो सकते हैं तो यहाँ पे सारी चीज़े discuss कर लिए अब main जो बात करेंगे post आपको कब तक देखने को मिलेगी तो इसका जो है अध्याचन आयो के पास पहुंच चुका है और election के बाद इस पर जो है काम शुरू हो जाएगा और इसका notification आपको जुलाई मन्त में या फिर अगस्त मन्त में इसके बीच में ही आपको देखने को मिलेगा टोटल पोस्टों की बात करें तो 150 पोस्ट उपर इसका notification जो है आपको देखने को मिलेगा तो कोई भी update रहता है latest update के लिए आप लोग चैनल के साथ बने रहेए इसके regarding कुछ भी पता चलता है कि कब तक क्या होने वाला है किस तरी किस रहेगा तो आप लोग हमारे से जुड़े रहेए मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाई